कि एक तो देखो वर्ड कप वर्ड कॉलिफिकेशन के अंदर तो चलो बहुत टीम बिढ़ती है और वह बहुत साल में चार साल में कभी एक बार होता है चार साल या पांच साल में ठीक है और शेकंड चक्कर क्या है कि यह जो लीग है ना कॉनमेबल वर्ड कप कॉलिफायर इसके अंदर तो आई दिन कभी इंटरनेशनल फ्रेंडी लीग कभी मलब आर्जंटीना भिटती रहती है और पेरू को बहुत बर हराया भी है तो बात करें मेरा टेलीग्राम चैनल लिंक के नीचे डिस्रिप्शन में जाओ फट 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 नीचे डिस्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर करो क्लिक एंड जॉइन हो जो और गाइस हम इस वीडियो के अंदर किसी पी तरह की चीज को पुरस्तायत निकर रहे है वीडियो बहुत यादा सेफ और नॉलेज़ेबल ऐसो में इस बार वर्ल्ड कप की विनर भी वही है वर्ल्ड चैंपियन टीम अब इस वक्त वह चल रही है तो कोई भी नहीं होगा जो फेवर बदलेगा सबसे पहले मैं बात करूं ऐसी की हुई वापसी पिछले मैच में एज़ा सब्सक्राइब करें इन्हों ने खेला था वापसी तो हो गई बंदा इंज्री से रिकावर हो गए बस यह चाहिए था एल मार्टिनेस को इसलिए रहा हूं क्योंकि अभी अलवरेस के बारे में इसको खिलाया था बट आपको पता था उस मैच में मैसी नहीं है अगर मैसी होता तो एल मार्टिनेस या अलवरेस में से एक बंदा ड्रॉप होता उसके बाद पी गुरेरो को लूंगा पी गुरेरो बनता है जरूर बनता है क्योंकि आपके पास और कोई ऑप्शन है और ना ही मैं कौंगा डिफेंडर लेने को क्योंकि पेरू को ज्यादा गोल ना हो जाएं बात करें आप पर मिट फिल्डिंग स हमारे बास भी option नहीं हमें भी मजबूरी में लेना पड़ता है यॉटन की बात करें यॉटन तो इतना अच्छा है नहीं पता ही लोग highly selection इसलिए पहुचा देते हैं कि नीचला प्लेयर कल को चल जाना बहुत दिक्कत आजएगा आपको four member contest में क्योंकि four member के अंदर बड़े में बहुत बुरा आ रहा तो बहुत नमूने टख देंगे हैं आपको four member contest में कहीं बिलकुल पागल होंगे कहीं बहुत तेज भी होते हैं तो यॉतन एक रिस्की तो नहीं है यॉतन सेव आप लेना चाहों ले सकते हो आड़े पॉल को जरूर लेना पिछले मैंच के अंदर यह एक असिस्ट आई थी यह भी अच्छा लगा ए मैकल इस्टर काम का बंदा नहीं है मेरे को नहीं पसंद मेरा जैनुइनली यही रहता है हर मैच में लोगम पास पिछले मैच में सब्चिटूशन आया था सब्चिटूशन आया था एन गॉंस प्लेंग 11 में खेला था नह आपे लेंगे आर्जंटीना का पहला डिफेंडर निकलस निकलस के बाद सी रो मैरो तो अच्छा एंडरस्टेंडिंग वाला प्लेयर है उसके पार एन उटमेंडी की बात करूओ उटमेंडी को छोड़ना मत पिछले मैच में भी देखा ही होगा अच्छा जबर्दस गेम अच्छी गोल बहुत करता है इंटरनेशनल में अलग है इंटरनेशनल में बिल्कूल अलग मॉलिना खेलेगा तो हमें रुकना बड़ेगा क्योंकि चार्ट डिफेंडर लेने का तूक नहीं है इस मैच में बात करें गोल कीपर की तो यहाप पर है पेड्डरो गैलिस पेड इस लीग में क्योंकि इस मैच में क्योंकि आडेपॉल वाइस केप्टन के लायक नहीं है एंट गॉंजलेश रिस्की है सेफ प्लेयर मैंने लिया नहीं और डिफेंडर के साथ जाने की राय मैं आपको दूंगा नहीं तो मेरे पास सिरफ एक उप्शन बचती है सेकिंड ठीक है तुँ समझ गई होगे मैं क्या कहना जा रहा हूं बागी मिलते नेक्स्ट वीडियो में बाइट